तो बिहार स्वास्थ्य विभाग के तरफ से काफ़ी शानदार भर्ती निकाली गई है कुल 10,709 पदों पर। ये जो बहाली प्रक्रिया आपकी कंडक्ट करा रही है बिहार तकनीकी सेवा आयोग, जिसे आप BTSC के नाम से जानते होंगे, जिसके लिए आप देखेंगे एक नई नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये डिटेल नोटिफिकेशन आ जाएगा। जो बहाली आपकी होगी ये एएनएम के पोस्ट पर होने वाली है। ये जो नोटिफिकेशन आप देखेंगे 19/9/2023 के डेट में निकाला गया है। इस बहाली को लेकर हम आपको पूरी जानकारी क्लियर करेंगे कि ये जो बहाली होगी इसमें कौन कैंडिडेट फॉर्म को भर सकते हैं। और एक चीज़ और क्लियर कर दें, ये जो बहाली है पूर्व में भी निकाला गया था, लेकिन पूर्व में बहुत सारे कैंडिडेट ने आवेदन किए हैं। बहुत सारे नए कैंडिडेट जिन्होंने आवेदन नहीं किया है उनको यहाँ पर मौका दिया जा रहा है। नए कैंडिडेट भी आवेदन करेंगे, जो पुराने कैंडिडेट है जिन्होंने आवेदन कर दिया उनको क्या करना है इसमें, क्योंकि बहुत बड़ी बदलाव की है। पहले क्या था कि इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस था वो नंबर के आधार पर था, लेकिन इसे अब संशोधित कर दिया गया है। अब इस परीक्षा में अगर आप फॉर्म भरते हैं या जो पुराने कैंडिडेट भी है जिन्होंने फॉर्म को भरा है उन सबका अब सीबीटी होगा, मतलब कि कंप्यूटर बेस्ड आपकी एग्जाम होगी, उसके बेस पर आपकी चयन प्रक्रिया होगी। तो आइए पूरी जानकारी को आपको डिटेल में बताते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो Subscribe Kare आने वाली सारी अपडेट की जानकारी के लिए। इसमें जो जो इंपॉर्टेंट चीज होगा उसके बारे में ही आ, बारे में हम डिस्कस करेंगे। बाकी की जो जानकारी है पूरी डिटेल अगर समझना है तो इसका नोटिफिकेशन वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर कर आप खुद से भी समझिएगा। नोटिफिकेशन बिहार सरकार तक बिहार तकनीकी सेवा आयोग के द्वारा निकाला गया है और विज्ञापन संख्या आप देख पाएंगे। ये जो बहाली होगी बिहार महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता, जिसे आप एएनएम के नाम से जानते हैं, उनके पदों पर होगी। आपको एक चीज और क्लियर कर दे कि ये जो बहाली है क्लियर यहां पर कर दिया गया है कि महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता मतलब सिर्फ फीमेल कैंडिडेट के लिए है, कोई मेल कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल नहीं है। इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। बाकी की जानकारी इसमें बताया गया है, हम आपको पूरी शॉर्टकट में बताते हैं। आवश्यक सूचना क्या दिया गया है कि देखिए, स्वास्थ्य विभाग में इससे पहले जो बहाली आई हुई थी एएनएम के लिए, जिसका तिथि दिया गया है कि 2/8/2022 से लेकर 1/9/2022 तक इसके लिए आवेदन प्रक्रिया भी चली थी। इनमें जो अभ्यर्थी मतलब कि जो फीमेल अभ्यर्थी जिन्होंने अप्लाई किया था उन सबको जो चयन प्रक्रिया होने वाला था, पहले जो पुराने प्रावधान थे उसके बारे में हम बात करते हैं कि उसमें कोई एग्जाम नहीं होना था, लेकिन अब जो नए प्रावधान है, जो नई नोटिफिकेशन आप देख रहे हैं 19/9/2023 को जारी किया गया है, इसमें ये रूल ला दी है कि अब जो पुराने भी कैंडिडेट है जो इस बीच फॉर्म भरे होंगे और इसका तिथि बाद में बढ़ा भी था, ये 15/9/2022 तक विस्तारित किया गया था। इस बीच जिन्होंने ऑनलाइन आवेदन किया था उन सबको भी समझना जरूरी है और जो नए कैंडिडेट इसके लिए फॉर्म को भरेंगे उनके लिए भी समझना जरूरी है। इसमें नियम में कुछ संशोधन किया गया है, यहाँ पर संशोधित किया जाता है। क्लियर बताया गया कि अब जो सिलेक्शन प्रक्रिया होगी, चयन प्रक्रिया होगी, इसके बारे में बताया कि निम्नवत प्रति स्थापित किए जाएंगे। तो अब समझिए अब कैसे होगा और पहले क्या था। पुराना भी नोटिफिकेशन हमने डाउनलोड किया है, ये 2022 में ही जारी किया गया था, जिसमें आप देखेंगे तो बताया गया ये विज्ञापन संख्या जीरो सेवन स्लैश दो हज़ार बाईस है और इसमें जो पहले बहाली थी, बहाली की संख्या आज भी उतनी ही है, दस हज़ार सात सौ नौ पदों पर यह बहाली है और जिसमें अलग अलग कैटेगरी के लिए बहाली को आरक्षित किया गया है। यूआर में इतना था, साथ ही साथ आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग के कैंडिडेट थे उनके लिए इतना था, अनुसूचित जाति के लिए इतना था। कुल मिलाकर आप देखेंगे दिव्यांग के लिए भी सीटें जो था इतना आरक्षित कर दिए गए थे, ये डिटेल दिया गया है। इसमें यहाँ पर भी नोट आप ठीक से पढ़ेंगे तो एएनएम पद के लिए सिर्फ महिला के लिए ही क्रमांकित है, इसके लिए महिलाएं के लिए पैंतीस प्रतिशत से अधिक आरक्षण लागू नहीं है, मतलब कि महिलाएं के लिए है तो इसमें पैंतीस प्रतिशत का कहाँ से मामला है, तो ये यहाँ पर क्लियर बताया गया। अब देखिए नए नोटिफिकेशन जो जारी किया गया है इसके लिए जो भी आपकी अनिवार्य रूप से जो शैक्षणिक योग्यता है वो होनी चाहिए। किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से एएनएम में ट्रेनिंग पूरा किया होना चाहिए। साथ ही साथ बताया गया है कि एवं अभ्यर्थी को बिहार परिचारिका निबंधन परिषद पटना से निबंधित रहना अनिवार्य है। उसके अलावा अगर कोई एएनएम के बाद जीएनएम या बीएससी नर्सिंग ये सब किए होंगे, एमएससी नर्सिंग पास होंगे तो उसे अतिरिक्त अंक दिए जाएंगे। मतलब कि इसमें जो आपकी न्यूनतम क्वालिफिकेशन जो होगी एएनएम होनी ही चाहिए और अगर उससे अधिक है, जीएनएम है या एमएससी नर्सिंग है तो इसके लिए आपको अतिरिक्त अंक मिलेगा। अब इस बहाली के लिए उम्र क्या होगी, नए कैंडिडेट भी अप्लाई करेंगे तो उनके लिए बताया गया है कि आपकी जो उम्र सीमा एक आठ दो हज़ार इक्कीस के अनुसार काउंट होंगे। न्यूनतम आपकी उम्र इक्कीस वर्ष होनी चाहिए। अधिकतम जो है सभी कैटेगरी के लिए बताया गया है कि महिला के लिए जो अनारक्षित होगी उन्हें चालीस वर्ष है और पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए भी चालीस वर्ष है, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए बयालीस वर्ष है और जो दिव्यांग महिला अभ्यर्थी होगी उन्हें दस वर्षों की जो एज में है वो रिलैक्सेशन भी आपको दिए जाएंगे। अब पहले पहले जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था जो दो हज़ार बाईस में, उसमें चयन प्रक्रिया के बारे में बताया गया था कि आपका जो एएनएम में आपने जो ट्रेनिंग किया होगा उसमें जो भी आपका अंक आया होगा उस अंक के आधार पर मेधा सूची बनाया जाएगा, लेकिन इसे अब हटा दिया गया है। अब आपको नए नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको जानकारी को समझाते हैं। अब नए नोटिफिकेशन में बताया गया है कि अब प्रथम चरण जो आपकी होगी वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, मतलब सीबीटी आपकी होगी। अब आपको ये एग्जाम पहले लिया जाएगा। इस एग्जाम में आपकी जो प्रश्न होंगे वो बहुविकल्पीय होंगे, मतलब ऑब्जेक्टिव मोड में होंगे, जिसमें कुल अंकों की संख्या जो होंगे ये सौ होंगे, जिसमें बताया गया कि दो घंटे की आपको समय अवधि दी जाएगी और कुल अंक भी सौ ही होंगे। इसका जो सिलेबस होगा एएनएम हेतु निर्धारित जो भी पाठ्यक्रम है उसी पाठ्यक्रम के आधार पर आपकी जो सिलेबस है वो आपको रहेगी। सिलेबस के ऊपर में अगर आप कमेंट करेंगे तो जल्द हम एक वीडियो बना देंगे या उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा देंगे, जहां से आप सिलेबस की जानकारी को आप डाउनलोड कर कर समझ सकते हैं। देखिए, प्रश्न जो आपके होंगे, जो आपकी एग्जाम होगी वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में उपलब्ध होगा। और अगर आवेदन अधिक आता है तो स्वाभाविक है परीक्षा जो होगी एक से अधिक पालियों में होगी, तो आपके जो परीक्षा परिणाम होगा नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया को अपनाते हुए तैयार किया जाएगा। इस परीक्षा में निगेटिव मार्किंग भी होगा। एक प्रश्न अगर आपका गलत होता है तो 0.25% जो अंक है वो आपके काटे जाएंगे। अब आप जितने अच्छे एग्जाम को क्लियर करेंगे उतने अच्छे आपका जो है नंबर आएगा। और इसमें एक चीज़ और बता दिया गया कि इसमें अगर आप न्यूनतम इसके तहत नंबर निर्धारित कर दिया गया उतना अगर आप नहीं लाएंगे तो इस बहाली से आपको निकाल भी दिया जाएगा। जैसे सामान्य वर्ग के अगर महिला होंगे तो 40% आपको जो है अंक लाना होगा। पिछड़ा वर्ग के महिला होंगे तो कम से कम 36.5% आपको अंक मिनिमम जो है सीबीटी में लाना होगा। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अगर महिला होंगे तो आपको यहाँ पर बताया गया कि 34% अंक लाना होगा। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के जो महिला होगी या दिव्यांग जो होगी उन्हें 32% अंक लाना होगा। मतलब 100 अंकों का आपकी एग्जाम है तो इसमें कम से कम सामान्य वर्ग से अगर आप आते हैं तो इसका अगर आप 40% निकालेंगे तो ये आपका 40 अंक होता है, जिसमें 32% है, 32 है, 36.5 है, तो मतलब 36.5 अंक आपका होना जरूरी है। उसके बाद ही आपका द्वितीय चरण का जो मेरिट तैयार होगी वो की जाएगी। अब देखिए, इसमें भी बताया गया कि द्वितीय चरण का जो आपकी मेरिट होगी किस प्रकार तैयार किया जाएगा। जो आपने प्रतियोगिता परीक्षा में जो प्राप्त अंक किया होगा उसके अनुसार यहाँ पर बताया गया कि 60 अंक उसका यहाँ पर काउंट किया जाएगा। उसके अलावा उच्च कोर्स आपने जो किया होगा, जैसे हमने बताया कि जीएनएम अगर आपने किया होगा तो इसमें 10 अंक मिलेंगे। बीएससी नर्सिंग या जो भी अन्य कोर्स है वो अगर आपने किया होगा तो उसके लिए 15 अंक आपको दिए जाएंगे, तो ये इसमें काउंट होंगे। उसके अलावा बताया गया बिहार राज्य के अंदर अवस्थित किसी सरकारी, गैर सरकारी या केंद्र सरकार, पंचायत, नगर निगम आदि हॉस्पिटलों में अगर कार्य करने की अगर आपके पास अनुभव होगी तो प्रति वर्ष अगर एक साल का अनुभव होगा तो आपको 5 अंक मिलेगा। अधिकतम यहाँ पर 25 अंक है, मतलब 5 सालों से अधिक का अनुभव है तो फिर आपको यहाँ पर 25 अंक से ज़्यादा नहीं मिलेगा। इस अनुसार आपकी जो है मेरिट तैयार की जाएगी। अब यहाँ पर देखेंगे नोट में एक चीज़ क्लियर बताया गया है कि जो आपकी सीबीटी होगी, जो परीक्षा में आप अंक लाएंगे वो किस प्रकार आपका अंक, ये जो यहाँ पर बताया गया है कि अधिकतम 60 अंक होगा तो कैसे होगा। जैसे अगर मान लीजिए आपका 100 नंबर का एग्जाम होता है, अगर आपने 100 में 100 लाया है तब आपको 60 अंक दिए जाएंगे। अगर मान लीजिए कोई अभ्यर्थी है जिन्होंने 100 में 50 अंक लाया है या जिन्होंने 100 में 40 अंक लाया है, तो उनका किस प्रकार यहाँ पर ये जो अंक है निकाला जाएगा तो उसके बारे में बताया गया। देखिए, प्रतियोगिता परीक्षा में जो भी आपके कुल प्राप्तांक होंगे उसको यहाँ से 0.6 से गुना किया जाएगा और उस अनुसार निकाला जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए बताया गया कि यदि कोई अभ्यर्थी 50% अंक लाता है तो उसका जो नंबर कितना होगा, 30 होगा। कैसे, 50 गुने देखेंगे 0.6 किया गया तो इनका जो आया है वो 30 आया है। इसी प्रकार अगर आपका 60 अंक आता है तो इसमें गुना किससे होगा, 0.6 से होगा और जो अंक आपका यहाँ पर होगा वो आपका यहाँ पर हो जाएगा। तो इस प्रकार आपकी जो है द्वितीय चरण का जो मेधा सूची है इसी प्रकार बनाया जाएगा। अब इस प्रतियोगिता के लिए ऑनलाइन आवेदन कब से होगा, तो ऑनलाइन आवेदन आपकी 22 तारीख से स्टार्ट हो रही है और आपकी जो आवेदन करने की अंतिम तिथि रखी गई है ये 6 अक्टूबर तक रखा गया है। एक चीज़ यहाँ पर बता दिया गया है, ये नोट आपको ध्यान रखना है, पूर्व में जो भी अभ्यर्थी ने आवेदन इसके लिए कर दिए हैं उन्हें आवेदन करने की आवश्यकता नहीं होगी। अगर आप ऐसा करते हैं कि आप आवेदन कर देते हैं तो वैसे स्थिति में आपका दोनों जो आवेदन है उसे समाप्त कर दिया जाएगा, उन्हें रद्द कर दिया जाएगा। तो इस चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। अब आपके जो भी शैक्षणिक विवरण होगी, जैसे शैक्षणिक योग्यता एएनएम हो या उसके अलावा भी जो उच्च योग्यता जीएनएम हो, तो ये सब जो आपका प्रमाण पत्र होगा बताया गया है कि दिनांक एक नौ दो हज़ार बाईस तक हर हाल में आपकी निर्गत होनी चाहिए। इसके बाद का अगर होगा तो फिर ये मान्य नहीं होगा। एक और जानकारी यहाँ पर दिया गया है, केवल बिहार परिचारिका निबंधन परिषद पटना का निबंधन प्रमाण पत्र या आरक्षण हेतु जो भी निर्गत आपकी कार्य अनुभव होगी या जो भी प्रमाण पत्र होंगे वो सभी भी आपका बताया गया कि छः दस दो हज़ार तेईस तक निर्गत होने पर ही मान्य होगा। जो वैसे अभ्यर्थी होंगे जो पूर्व में इसके लिए आवेदन किए होंगे उनको अगर कुछ संशोधित करना है, अपने क्वालिफिकेशन को ऐड करना है तो उनको भी मौका मिलेगा। आप लोग भी यहाँ पर बताया गया है कि 22 तारीख से लेकर 6 अक्टूबर तक आप जो है इसमें जो भी डिटेल को ऐड करना चाहते हैं ऐड कर पाएंगे। इसके लिए आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, मोबाइल नंबर, जन्म तिथि को डालकर पोर्टल पर लॉगिन कर कर आप अपनी जो विवरण है उससे आप अपडेट कर सकते हैं, बाकी की डिटेल को ऐड कर सकते हैं। तो ये इसकी कंप्लीट प्रोसेस थी जिसके बारे में हमने बताया। ये इनका पुराना ओल्ड नोटिफिकेशन है जिसके बारे में भी हमने आपको इससे पूरी जानकारी आपको क्लियर किया। तो इसमें नए जो कैंडिडेट होंगे उनके लिए भी मौका है और ये काफ़ी अच्छी बहाली है। बिहार स्वास्थ्य विभाग में होगी, कुल दस हज़ार आप देखेंगे सात सौ नौ पदों पर होगी। और जो एएनएम खासकर अगर आपके पास है तो आप ज़रूर इसके लिए अप्लाई करिए। और अब बाकी जो अप्लाई की वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो कमेंट करिए, जल्द ही इस पे वीडियो आ जाएगी जैसे ही लिंक एक्टिव होगा। तो वीडियो को शेयर करिए, ऐसे और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करिए। धन्यवाद।